अब हम टाइप नंबर 8 को स्टडी करेंगे। A power 4 plus a square b square plus b power 4, ये खास किस्म की टाइप है, इसको हम एग्जाम्पल से अंडरस्टैंड करते हैं। इसके अंदर दो टर्म्स पे हमारा खास फोकस है, 81x के x power 4, 16 y square. इस फॉर्म के अंदर खास बात ये होगी, जो भी इस तरह के क्वेश्चन होगा, प्रॉब्लम होगी, हम उसके अंदर कुछ चीज़ ऐड भी करेंगे और सब्ट्रैक्ट भी करेंगे। ये एक मैथमेटिकल टेक्निक होती है, किसी भी एक्सप्रेशन को उसके अंदर अगर कुछ चीज़ हम ऐड करते हैं तो हमें सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ता है ताकि उसमें बैलेंस कायम रहे। 81x पावर 4 को हम लिख सकते हैं 9x square whole square plus 16y square को मैं पहले लिखूंगा 4y होल स्क्वायर और इसको बाद में लिखेंगे। अब मुझे कुछ आइडिया हो रहा है इसको देखते हुए कि क्या चीज़ मुझे ऐड करनी है और क्या चीज़ है सब्ट्रैक्ट करनी है। 9x square whole square plus 4y whole square plus 2 times of 9x square into 4y minus 2 times of 9x square into 4y, और ये वाली टर्म जो लास्ट पे जो हमें गिवन थी वो अपनी जगह पर मौजूद है। अब थोड़ा गौर किया जाए तो बेसिकली ये जो लिखा हुआ है सारा कुछ, यह हमारे पास बनता है a square plus b square plus two a b. तो इसको हम लिख सकते हैं 9x square plus 4y whole square, और ये इसको सॉल्व किया जाए माइनस ये आ जाएगा 72 एक्स स्क्वायर वाई और ये 36 एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। इसको जब फर्दर सॉल्व करेंगे तो देखें ये प्लस 36 है, माइनस 72 है, ये रह जाएगा। इसको हम लिख सकते हैं हमें क्वेश्चन में पावर 4 गिवन थी और हमने इसको यहाँ पर स्क्वायर की फॉर्म में लिख दिया। अब इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ बेसिकली फोर वाई का स्क्वायर है और यहाँ पर भी फोर वाई स्क्वायर और इधर भी फोर वाई स्क्वायर और ऑब्वियसली यहाँ पर भी स्क्वायर की फॉर्म होगी, तो हर जगह पे y का स्क्वायर चल रहा है, यहाँ पर भी y का स्क्वायर। हमें जो एग्जांपल में जो स्टेटमेंट गिवन थी eighty one x power four plus thirty six x square y square plus sixteen y power four, sixteen y power four को हमने लिखा four y square whole square, eighty one x power four को हमने लिखा nine x square whole square, और ये चीज़ हमारे पास एज इट इज आ गई। फिर हमने ये चीज़ ऐड भी की, सब्ट्रैक्ट भी की, ताकि फार्मूला कायम कर सकें। इसको इस तरह से लिख सकते हैं, तो ये बेसिकली हमारे पास इस तरह से रह गया है six x y whole square और यहाँ पर हमारे पास फोर वाई स्क्वायर की फॉर्म है। अब होगा ये कि ये हमारे पास फॉर्म बन गई है ए स्क्वायर माइनस है b square, nine x square four y square, एक दफ़ा हम प्लस करेंगे और सेकंड टाइम माइनस कर देंगे। तो इस तरह से हमारे पास ये इसके कंप्लीट फैक्टर्स बन गए हैं। तो ये हमने फॉर्म सॉल्व कर ली a power four plus a square b square plus b power four. इसके अंदर जो डिग्री है किसी भी पोलिनोमियल की या एक्सप्रेशन की, उसका 4 होना जरूरी है या 4 की फॉर्म में हो।